हेलो, मैं Jitendra Kanyal, welcome to my channel. Photoshop की इस क्लास में आज का टॉपिक है puppet Warp. Puppet Warp से इमेज में करेक्शन कर सकते हैं, जैसे कि पोस्चर को चेंज करना हो, ट्विस्ट करना हो या रोटेट करना हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक इमेज ओपन की हुई है। अब इस मॉडल के हाथ को, पाँव को, सिर को मूव करना हो, शेप चेंज करना हो या रोटेट करना हो तो इसके लिए puppet Warp का यूज किया जाता है। अब सबसे पहले इस मॉडल को बैकग्राउंड से अलग करना है। इसके लिए सबसे पहले इसका सिलेक्शन करना ज़रूरी है। इसके लिए पेन टूल का भी यूज कर सकते हैं और क्विक सिलेक्शन टूल का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं अभी क्विक सिलेक्शन टूल का यूज कर रहा हूँ, जिससे सिलेक्शन जल्दी हो जाता है और मैं अभी डिटेल में सिलेक्शन नहीं ले रहा हूँ। इस तरह से सिलेक्शन हो जाने के बाद कंट्रोल जे प्रेस करते हैं तो न्यू लेयर में ये कॉपी हो जाता है। अब इस लेयर का सिलेक्शन करना है तो इसके लिए इस लेयर पर कंट्रोल के साथ क्लिक करते हैं तो ये सिलेक्शन बन जाता है। और अब इस लेयर को ऑफ कर देते हैं और नीचे वाले लेयर में आ जाते हैं। इसके बाद सेलेक्ट मेन्यू में जाकर मॉडिफाई से एक्सपेंड पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर 20 पिक्सल रख देते हैं और ओके कर देते हैं। तो ये सिलेक्शन 20 पिक्सल बाहर की ओर हो जाता है। अब यहाँ पर शिफ्ट के साथ बैक स्पेस प्रेस करते हैं और यहाँ पर कंटेंट अवेयर को सेलेक्ट करते हैं और ओके कर देते हैं। ऐसा करने से photoshop इस पूरे सिलेक्शन वाले एरिया को फिल कर देता है। और इस तरह से मॉडल की इमेज हट जाती है। अब ऊपर वाले लेयर को ऑन कर देते हैं। अब एडिट मेन्यू से puppet Warp में जाते हैं। इस कर्सर पर अब पिन बन के आ जाती है। इस पिन को क्लिक करके कहीं भी लगा सकते हैं और ये पिन वहाँ पर लगाई जाती है जब किसी पर्टिकुलर एरिया को होल्ड करना होता है या मूव करना होता है। अब मैं यहाँ पर पिन लगाता हूँ और दूसरी यहाँ पर लगाता हूँ और तीसरी यहाँ पर। अब पहले वाली ये दो पिन होल्ड करेंगी और ये ऊपर वाली पिन से हम मूव कर सकते हैं इस तरह से। अब इसी तरह से पाँव में भी पिन लगा देते हैं और पाँव को भी मूव करते हैं। इसी तरह से हैंड में भी पिन लगाकर उसको भी मूव करते हैं। अब हेड को भी मूव करते हैं इस तरह से। अब इस डॉट को हटाना है तो डॉट के ऊपर माउस को रखकर ऑल्ट की प्रेस करते हैं तो ये सीजर बन के आ जाती है और यहीं पर माउस से क्लिक करते हैं तो डॉट हट जाता है। अब अगर इस डॉट को सेलेक्ट करने के बाद ऑल्ट प्रेस करते हैं तो इस तरह से इसके कंट्रोल आ जाते हैं और अब इससे रोटेट कर सकते हैं इस तरह से। अब शेप करेक्शन कंप्लीट हो गया है और एंटर प्रेस कर देते हैं। अब दोनों इमेजेस को कंपेयर कर सकते हैं।
अब आज के इस टॉपिक को यहीं पर समाप्त करते हैं। आई होप कि जो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई समझ में आ गई होंगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर करें, और आज का टॉपिक अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें। Thank you.